नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे एक और शानदार वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम आपको बॉलीवुड की ब्यूटीफुल और बोल्ड एक्ट्रेस Amrita Rao के जीवन से जुड़ी कुछ खास बातें बताएंगे और कुछ बोल्ड फुटेज भी दिखाएंगे जो शायद आपने नहीं देखी होगी। दोस्तों, अगर आप Amrita Rao के फैन हो तो आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि दोस्तों मैं इसी तरह की इन्फॉर्मेशन इस चैनल पर आपके लिए लाती रहती हूँ। तो आइए ज़्यादा समय न लगाते हुए बढ़ते हैं वीडियो की ओर। दोस्तों, Amrita Rao का जन्म 7 जून 1981 में मुंबई एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था। यह कोंकणी भाषी परिवार से आती हैं। इनके पिता का नाम दीपक राव और मां का नाम कंचन राव है। यह अपने पिता से बहुत प्यार करती हैं। इनकी एक जुड़वा बहन भी है जिनका नाम प्रीतिका राव है। बात करें इनकी education की तो इन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा Canossa convent girls school Mumbai से पूरी की। उसके बाद इन्होंने अपनी आगे की पढ़ाई के लिए सोफिया कॉलेज फॉर वुमेन में एडमिशन लिया, लेकिन अपने मॉडलिंग करियर को आगे बढ़ाने के लिए इन्होंने कॉलेज छोड़ दिया। बात करें अमृता की Net Worth की तो दोस्तों, Amrita Rao लोकप्रिय, सुंदर और प्रतिभाशाली बॉलीवुड और तेलुगु फिल्म मनोरंजन अभिनेत्रियों में से एक बन चुकी हैं। कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक इनकी कुल संपत्ति लगभग 20 मिलियन डॉलर है। दोस्तों, Amrita Rao और शाहिद कपूर की फिल्म विवाह को भुला पाना संभव नहीं है। जब भी Family फिल्मों की बात आएगी, विवाह का जिक्र जरूर होगा। इसमें पूनम का किरदार निभाकर Amrita Rao ने अपनी अमिट पहचान बना ली है। इनकी खूबसूरती और चेहरे की मासूमियत के चलते दर्शक इनके चेहरे से नजरें ही नहीं हटा पा रहे थे। अमृता आज भले ही फिल्मों से दूर हों, लेकिन खूबसूरती आज भी बेमिसाल है। अपनी सुंदरता और त्वचा की मासूमियत को अमृता ने सहेज कर रखा है। अमृता की सुंदरता के राज हर उस लड़की के लिए बहुत कारगर साबित होंगे जिसकी स्किन बहुत सॉफ्ट और सेंसिटिव है। दोस्तों, बात करें इनकी शादी की तो इन्होंने रेडियो जॉकी अनमोल सूद उर्फ आरजे अनमोल से 15 मई 2016 को शादी की। वो इनके साथ कई सालों से रिश्ते में थी। नवंबर 2020 में इन्होंने एक बेटे को जन्म दिया जिसका नाम इन्होंने वीर रखा है। दोस्तों, बात करें अमृता के करियर की तो आपको बता दें Amrita Rao एक भारतीय अभिनेत्री हैं। इन्होंने अपने करियर की शुरुआत मॉडलिंग से की थी। इनकी फिल्मी करियर की शुरुआत 2002 में फिल्म अब के बरस से हुई थी। उसके बाद फिल्म इश्क विश्क, मस्ती, मैं हूं ना, वह लाइफ हो तो ऐसी और विवाह जैसी सफल फिल्मों में नजर आईं। इनकी बचपन से ही अभिनय और मॉडलिंग में रुचि थी और इसी रुझान के कारण अमृता ने अपने कॉलेज को छोड़कर मॉडलिंग में करियर की शुरुआत की।
शुरुआत में इन्होंने कई फेस क्रीम्स के लिए एड्स और कई ब्रांड्स के लिए विज्ञापन किए। इन्हें अंग्रेजी, हिंदी, मराठी और कोंकणी भाषा आती है। दोस्तों, अमृता ने साल 2007 की तेलुगु एक्शन फिल्म अतिथि में महेश बाबू के साथ दक्षिण भारतीय सिनेमा में शुरुआत की। फिल्म का निर्देशन और सहलेखन सुरेंद्र रेड्डी ने किया था। आलोचकों से इन्हें सकारात्मक समीक्षा मिली, जिसमें आलोचकों ने राव और महेश बाबू के बीच की केमिस्ट्री की प्रशंसा की। तो दोस्तों, ये थी खूबसूरत अदा की मालकिन अमृता राव के जीवन से जुड़ी कुछ खास बातें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ आप हमारे YouTube channel top 10 Indian को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और साथ में पास में बने बेल आइकॉन बटन को ऑन ज़रूर कर लेना, ताकि हमारे आने वाले नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके सबसे पहले। तो दोस्तों, वीडियो को यहीं एंड करते हैं। फिर मिलेंगे एक और नई वीडियो और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।